हेलो दोस्तों, वनश्पती तर्शन और फाइदे यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है दोस्तों, अक्सर चेहरे की तवचा की पोर्स मतलब रोम कुप खुल जाते हैं लेकिन कभी-कभी ये समस्या पूरे चेहरे पर ना होकर सिर्फ नाक पर ही हो जाती है इन खुले रोम चिद्रों में धूल मिट्टी और परदुशने तन गुज जाते हैं जिसे एकान तवचा रूखी बेजान पड़ जाती है, कील मौह से ब्लैक एड्स निकलाते हैं और जिससे नाक भद्धी भी लगने लगती है साथी आप अपने चेहरे की सुनरता को भी खो बैठते हो इसलिए अगर आप चाते हो कि आप सदा कुपसूरत दिखते रहो तो आप इन रोम कूपों को उनके सही आतार में वापस ले आएं और आज हम जो नुष्खा आपके लिए लेकर आई हैं वो इस काम में आपकी बहुत सायता करता है तो चलिए जानते हैं कि वो नुष्खा क्या है और उसे कैसे तियार करना है इस नुष्खे को तियार करने के लिए आप एक कटोरी में दो चमच चने काटा एक चमच दही आदा चमच जैतून का तेल आदा चमच हल्दी और थोड़ा चा गुलाब जल ले ले और सबी सीजों को मिलाकर अपना एक स्मूद पेस्ट तियार करें दोस्तों सब्स्राइब करें अपने इस चैनल वनस्पती दर्शन और फायदे को और साथ में दी गई गंटी को जरूर बजाएं ताकि आपको हर वीडियो को नोडिवेशन समय पर मिलता रहे इस पेस्ट को आप अपनी नाप पर इस तरह से लगाएं और इस तरह गोल गोल मसाज करें आपको पांच मिनद तक इसी तरह मसाज करनी है उसके बाद आप पेस्ट को सूखने के लिए छोड़ दें करीब 20-25 मिनद तक पेस्ट अच्छी तरह सूख जाएगा तब आप चेहरे को ताजे पानी से साफ कर ले और कोई मोश्राइजर लगा ले इस नुसके को आप रोज परयोग कर सकते हो लेकिन अगर आपके पास इतना समय नहीं है तो सब्ता में कम से कम तीन बार इस नुसके बलकि पूरे चेहरे पर भी इस्तेमाल कर सकते हो ये नुसका आपकी सुंदरता को बढ़ाने में विशे सायक होगा तो दोस्तों आज अबने आपको एक ऐसे नुसके के बारे बताया जो तवचा के खुले रोम कुपो को उनके सही आकारमी लाता है और आपके सुंदरे में चार चंद लगाता है इसलिए अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइख और शेयर करना बिल्कुल ना बूले साथी आप हमारे यूट्यूब चैनल को भी तुरन सब्सक्राइब जरूर कर ले क्योंकि इस चैनल पर हम रोजाना एक एक ऐसी स्वास्तव वर्दक वीडियो को आपके लिए लेकर आते हैं थैंक यू फो वोचिंग कर दो दो आप हमारे लेकर आते हैं कर दोंकि थाठाइब झाहँ आते हैं